जम्मू कश्मीर में बिहार और झारखंड के लोगों पर जिहादी आतंकियों ने हमला किया था। अब इस मामले की प्रतिक्रिया झारखंड की राजधानी रांची से सामने आ रही है। रांची में फेरी लगाकर गर्म कपड़े बेचने वाले तीन कश्मीरी युवकों के साथ कुछ लोगों ने मारपीट की है। कश्मीरी युवकों ने स्थानीय डोरंडा थाने में शिकायत दर्ज कराई है। उनका कहना है कि मारपीट करने वालों ने उनसे पाकिस्तान मुर्दाबाद का नारा लगाने को कहा और ऐसा करने के बावजूद उन्हें पीटा गया और रांची छोड़कर जाने की धमकी दी गई है।
हमने कुछ नहीं बोला मैंने मैंने बोला हम बोलेंगे आप ऐसे मत बोलो हम साइड में रखेंगे पहले इसको फिर बोलो बात क्या है क्या करना है।
ये बोला है सर ये बोला पाकिस्तान मुर्दाबाद भी बोला वो तब तक। नहीं सर बोलेंगे भी क्यों? अगर हम किसी देश के खिलाफ ठीक भी नहीं बोल सकते बुरा भी नहीं बोल सकते।
तो मैंने इतना इतना मैंने बोला मैंने बोला मुझे क्या पाकिस्तान के साथ क्या है मुझे मुझे मैं यहाँ पे काम करता हूँ उसके साथ क्या वो क्या है क्या है अपनी जगह पे।
अपना थिंकिंग है।
हम लोग क्या है तो अपनी जगह पे हम यहाँ पे आया काम करने के लिए वो धंधा बस इतना ही बोल दिया मैंने।
फिर भी हम लोग बोल दिए सर। वहाँ पर हम लोग फिर भी बोल दिए उसके बावजूद भी वो मारा।
अच्छा हाँ क्या बोल रहे हमने बस इतना ही बोला हम बोलेंगे कोई टेंशन नहीं।
हम फिर भी बोले उसको पाकिस्तान मुर्दाबाद ये बोल भी।
थाने में शिकायत दर्ज कराने वाले कश्मीरी युवकों के नाम बिलाल अहमद, शब्बीर अहमद और वसीम अहमद हैं। उन्होंने बताया कि रांची छोड़ने की धमकी दी गई है। पिछले 20 साल से बिलाल अहमद अपने साथियों के साथ डोरंडा में किराए के मकान पर रह रहे हैं। जाड़े के मौसम में कश्मीर से ऊनी कपड़े लाकर रांची में बेचते हैं, लेकिन पिछले कुछ दिनों से कुछ लोग हर रोज धमकी दे रहे हैं। डोरंडा थाना प्रभारी रमेश कुमार सिंह ने बताया कि शिकायत दर्ज करने के बाद पुलिस इस मामले की जांच कर रही है। इस मामले में मुख्य रूप से सोनू नामक युवक पर आरोप लग रहा है। पुलिस सोनू कुमार से पूछताछ करने की कोशिश कर रही है। एक टीम सोनू कुमार के घर गई, लेकिन वो नहीं मिला। पुलिस ने कहा कि इस मामले की जांच के बाद आगे की कार्रवाई की जाएगी। कश्मीरी कारोबारियों को पूरी सुरक्षा दी जानी चाहिए, क्योंकि कश्मीरी भी भारत के सम्मानित नागरिक हैं। उन्हें भी देश में कहीं भी रहकर कारोबार करने की आजादी है। पंजाब केसरी टीवी के लिए रांची से आशुतोष सिन्हा की रिपोर्ट।